हेलो फ्रेंड्स, मैं Devendra Arya आपका हार्दिक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Devendra Arya पर। और आज का हमारा वीडियो है क्लास टेंथ, है ना, साइंस की प्रश्न बैंक है, अध्याय आठ, जीव जनन कैसे करते हैं। आज हम करने वाले हैं इसके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस के आंसर्स, है ना। तो आपका जो एग्ज़ाम पेपर होगा वो पुराने पैटर्न के आधार पर ही होगा, लेकिन वैकल्पिक प्रश्न उसमें अभी भी आएंगे, पूरे के पूरे चांसेस हैं कि लगभग पच्चीस से तीस नंबर के वैकल्पिक प्रश्न उसमें आएंगे। तो उन्हीं वैकल्पिक प्रश्नों की तैयारी के लिए आज का मैंने वीडियो बनाया है, है ना। जीव जनन कैसे करते हैं, अध्याय आठ के क्वेश्चन हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो बिना देर किए स्टार्ट करते हैं। कौन-कौन से क्वेश्चन किस प्रकार आ सकते हैं। तो पहला आपका क्वेश्चन आ सकता है, है ना, अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है। यानी प्रश्न पहला है कि अलैंगिक जनन जो होता है वो अलैंगिक जनन भी चार प्रकार का होता है, जिसमें मुकुलन, विखंडन, है ना, पुनरुद्भवन और जो है आपका द्विखंडन, ये इस प्रकार के चार अलैंगिक जनन होते हैं। तो उसमें से मुकुलन जो होता है वो किसमें होता है, जो मुकुलन अलैंगिक जनन है वो किसमें होता है, वो ईस्ट में होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आपका क्वेश्चन सेकंड है और क्वेश्चन सेकंड में है, क्वेश्चन सेकंड में देखते हैं, निम्न में से कौन मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है, कौन सा नहीं है, तो शुक्रवाहिका है ना, ये नर जनन तंत्र का भाग होता है। चलिए क्वेश्चन थर्ड होता है आपका, क्वेश्चन थर्ड देख लीजिए, पराग कोश में होते हैं, पराग कोश में परागकण होते हैं, है ना, ये तो सभी को पता होगा आपको अच्छे से यदि आपने तैयारी की है तो। और फोर्थ क्वेश्चन है, नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलयन की क्रिया कहलाती है, निषेचन कहलाती है। क्वेश्चन पांचवा है आपका, अंडप का शीर्ष भाग क्या कहलाता है, जो अंडप होता है उसका शीर्ष भाग क्या कहलाता है, उसका शीर्ष भाग वर्तिकाग्र कहलाता है। ठीक है, क्वेश्चन सिक्स है, अलैंगिक प्रजनन होता है, अलैंगिक प्रजनन इनमें से कौन सा अलैंगिक प्रजनन है, तो इनमें से कलिकायन, पेबंद लगाना, डाल लगाना, है ना, ये जो है ये तीनों लैंगिक प्रजनन होते हैं, और जो कटिंग होती है यह अलैंगिक प्रजनन होता है। ठीक है, क्वेश्चन सेवन है, मानव में निषेचन कहाँ होता है, तो मानव में निषेचन कहाँ पर होता है, अंडाशय में होता है। ठीक है, क्वेश्चन एट होता है, पुष्प के कितने भाग होते हैं, तो पुष्प के चार भाग होते हैं, पुंकेसर, स्त्रीकेसर, दलपुंज और बाह्य दलपुंज। ठीक है, क्वेश्चन नाइन है, बीजांड निर्माण करता है, यानी जो बीजांड होता है वो किसका निर्माण करता है, वो बीज का निर्माण करता है। ठीक है, क्वेश्चन टेन है, मानव में नर युग्मक को कहते हैं, मानव में नर युग्मक को शुक्राणु कहते हैं। और क्वेश्चन इलेवन है आपके सामने, मानव का नर जननांग है, वृषण जो है वो मानव का नर जननांग होता है, तो हम यहाँ पर वृषण लिखेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन ट्वेल्व है और क्वेश्चन ट्वेल्व कहता है पत्तियों द्वारा कायिक प्रवर्धन होता है। पत्तियों द्वारा, है ना, तने द्वारा भी होता है, जड़ द्वारा भी होता है, लेकिन पत्तियों द्वारा किसमें होता है तो पत्थर चट्टा में होता है, है ना। पत्थर चट्टा ना ब्रायोफिलम, है ना, ब्रायोफिलम पत्थर चट्टा को का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, ब्रायोफिलम होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन थर्टीन है, यानी तेरहवा क्वेश्चन है। और तेरहवा क्वेश्चन है, मानव में गर्भ अवधि होती है, तो मानव में जो गर्भ अवधि होती है वो लगभग 280 दिन होती है, यानी नौ महीने के आसपास होती है। फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इस प्रकार के वीडियोस, है ना, मिलते रहें। और वीडियो यदि आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसे अंत तक देखिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इसका लाभ मिल सके। और मैंने इसके पहले भी, है ना, लगभग सात वीडियो में इन ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन के डाल चुका हूँ, तो वो वीडियो भी आप देख लीजिए, आपके लिए बहुत हेल्पफुल साबित होंगे परीक्षा के दृष्टिकोण से, है ना। और ये आज का जो मेरा वीडियो है, ये आठवां वीडियो है विज्ञान अध्याय आठ का। मैंने सारे अध्याय के एक एक करके सारे क्वेश्चन को आपको समझाया है। ठीक है, क्वेश्चन फोर्टीन है, विखंडन द्वारा अलैंगिक जनन होता है, तो विखंडन द्वारा अमीबा में अलैंगिक जनन होता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन फिफ्टीन है, कायिक प्रवर्धन संभव है। कायिक प्रवर्धन संभव है जड़, तना, पत्ती सभी के द्वारा, है ना, तो ये सभी के द्वारा इसका आंसर होगा। आगे है क्वेश्चन सिक्सटीन है, नर हार्मोन है। नर हार्मोन कौन सा होता है, तो टेस्टोस्टेरोन नर हार्मोन होता है और एस्ट्रोजन जो होता है वो मादा हार्मोन होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन सेवनटीन है, मानव मादा में रजोधर्म का काल होता है, तो रजोधर्म लगभग कितने टाइम के बाद जो है आता है, तो वह लगभग अट्ठाईस दिन के बाद में आता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन एटीन है। क्वेश्चन एटीन में देख लीजिए, यदि अंडवाहिनी में रबर की नली लगा दी जाए तो क्या होगा, यानी जो अंडवाहिनी अंडाशय जो बनता है वो अंडवाहिनी के द्वारा ही गर्भाशय में जाता है और गर्भाशय में जाकर अंडवाहिनी की जो दीवारें होती हैं वो गर्भाशय से बिल्कुल चिपकी रहती है और गर्भाशय के बाद में ही जो है योनि में खुलता है ग्रीवा के द्वारा। अब यदि अंडवाहिनी में रबर की नली लगा दी जाए तो क्या होगा, तो उसमें क्या होगा कि जो अंडा है वह गति नहीं करेगा, यानी जो अंडा है वह गति नहीं करेगा रबड़ के द्वारा, तो ये इसका आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नाइनटीन है। क्वेश्चन नाइनटीन वेरी इजी है, एड्स को उत्पन्न करने वाले विषाणु का नाम क्या है, तो एच I V विषाणु एड्स को उत्पन्न करता है। ठीक, क्वेश्चन ट्वेंटी जो आज का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है, अमीबा कोशिका के चारों तरफ एक संरक्षक परत बन जाती है, उसे कहते हैं सिस्ट कहते हैं उसे, है ना, पूटी कहते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप आपको सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ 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 इसे लाइक कीजिए, है ना, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को ताकि आपको इस प्रकार के वीडियोस मिलते रहें, और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको नई अपडेट्स मिलती रहे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.